Hello friends, welcome to my channel. आज हम Stuffed bhindi बनाएँगे। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए। ये फ्री है। Stuffed bhindi बनाने के लिए हम यहाँ पे लिए हैं कुछ भिंडी, सरसों का ऑयल लिए हैं हम थ्री टेबलस्पून, चाहे तो आप रिफाइंड ऑयल भी यूज कर सकते हैं। मसाला में हम लिए हैं one teaspoon Kashmiri red chilli powder, half teaspoon हल्दी पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, नमक स्वाद के हिसाब से, तीन मीडियम साइज उबले हुए आलू लिए हैं। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले हम आपको बताएँगे भिंडी को आप कैसे कट करेंगे। भिंडी का जो ऊपर का हिस्सा है इसको कट कर देंगे, नीचे का हिस्सा है इसको कट कर देंगे और बीच में एक कट लगाएँगे। पूरा नीचे तक नहीं, हाफ तक लगाएँगे। देखिए ऐसे ही लगाना है। और इसका जो बीच का हिस्सा है इसको निकाल देंगे। बीच में जो बीच का हिस्सा है इसको निकाल देंगे। ऐसे करके हम सारे कट करके रखे हैं यहाँ पे। ऐसे हम सारे कट कर दिए हैं। अभी जो तीन उबले हुए आलू रखे थे इसको अच्छे से मैक्स कर लेंगे। अभी हम आलू को अच्छे से मैक्स कर लिए हैं जो उबले हुए आलू रखे थे। अभी कढ़ाई गरम कर लेते हैं। इसमें डाल देंगे वन टीस्पून ऑयल। ऑयल गरम होने के बाद अभी हम इसमें डाल देंगे सारे जो मसाला लिए थे, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक, इसको ज़्यादा हाई फ्लेम में आपको नहीं करना है क्योंकि मसाला जल जाएगा, इसका फ्लेवर ख़राब हो जाएगा। अभी हम तुरंत इसमें डाल देंगे जो उबले हुए आलू को मैक्स करके रखे थे, इसको डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद दो तीन मिनट के लिए इसको पकाएंगे और इसके बाद निकाल देंगे। देखिए अभी ये अच्छे से हो गया है। अभी हम इसको निकाल देंगे। अभी हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल दिए हैं। जो स्टफ्ड आलू है इसको भिंडी में भरना है आपको। ऐसे करके हम सारे भिंडी में आलू को भर लेंगे। अभी कढ़ाई गरम कर लेते हैं। कढ़ाई गरम होने के बाद अभी हम इसमें डाल देंगे ऑयल। ऑयल को थोड़ा गरम होने दीजिए। अभी हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। ऑयल गरम होने के बाद थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसमें भिंडी भी डाल देंगे। भिंडी का एक साइड गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम दूसरे साइड पलटाएंगे। अभी हम इसको कवर कर देंगे। भिंडी का एक साइड गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको पलटाएंगे। देखिए अभी हम इसको पलटाएंगे। थोड़ा सा हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। इसे पलटा के चारों तरफ गोल्डन ब्राउन होने तक भिंडी को फ्राई करना है। अभी इसको कवर कर दीजिए।
देखिए भिंडी अच्छे से हो गया है, चारों तरफ गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी हम इसको निकाल देंगे। Stuffed bhindi बनके तैयार हो गया। इसको आप आसान से घर में बना सकते हैं। इसको चावल के साथ खाएंगे तो बहुत टेस्ट लगेगा। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.